हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, Kuldeep Jain Official में आप सभी का स्वागत है। मैं कुलदीप आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके MS-Word से रिलेटेड सारे क्वेश्चन होंगे और हम लगभग 100 MS-Word के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और जो हम दो पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा आज की वीडियो का ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें हम लगभग 50 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और सेकंड पार्ट इसका बहुत ही जल्द आने वाला है, तो ये इसमें भी हम 50 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो MS-Word से रिलेटेड होंगे। फ्रेंड्स, I hope ये सारे क्वेश्चन आपको पसंद आएंगे। अगर क्वेश्चन पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ये सारे क्वेश्चन आपके cpctexam, ITI COPA, itito, इन सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं जिनमें MS-Word से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, तो आइए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, MS-Word में फॉन्ट के आकार को बढ़ाने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग आपके जो फॉन्ट है उसका आकार बढ़ाने के लिए किया जाता है? तो आपको पता है कंट प्लस कंट्रोल प्लस ये वाले साइन से हम फॉन्ट का आकार कम कर सकते हैं और इस वाले साइन का आकार, इस वाले साइन को प्रेस करके कंट्रोल प्लस ये वाला ब्रैकेट का ऑप्शन को करके हम फॉन्ट का आकार बढ़ा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इस वाले क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा MS-Word डॉक्यूमेंट के लिए एक फाइल एक्सटेंशन है? तो फाइल एक्सटेंशन से एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वह एम एस एक्सेल हो, चाहे MS-Word हो, चाहे एम एस पावर पॉइंट हो, सभी से एक ना एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो आपसे अभी वर्ड का पूछा है तो MS-Word का फाइल एक्सटेंशन है डॉट डी ओ सी एक्स, ये जो है MS-Word का जो फाइल एक्सटेंशन है। नेक्स्ट, MS-Word डॉक्यूमेंट में फाइल टैब पर जाने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो फाइल टैब पर जाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? Alt plus F, alt plus F से हम फाइल टैब पर जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रघु एक MS-Word डॉक्यूमेंट पर काम कर रहा है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रत्येक वाक्य का पहला अक्षर बड़ा ना हो, इसके लिए उसे किस विकल्प को बंद करना होगा? एक रवि रघु नाम का एक लड़का है जो MS-Word पर काम कर रहा है, उसका उसने सुनिश्चित किया है कि वाक्य का पहला अक्षर कैपिटल ना हो, आप देखते हैं कि बाय डिफॉल्ट वह जो लेटर है वह कैपिटल हो जाता है, तो वह कैपिटल ना हो उसके लिए कौन से विकल्प को बंद करना पड़ेगा? Option A sentence case, option B capitalise each sentence, option C capitalise each word, option D capitalise word of sentence. तो हमें सेंटेंस केस को क्लोज करना पड़ेगा, स्टेप को बंद करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, MS-Word में प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों की संख्या कितनी होती है? तो प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों या स्टैटिक की संख्या कितनी होती है? पांच, सात, तीन या छह। तो इसमें जो संख्या होती है वह होती है छह। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा file file pull down menu का विकल्प MS-Word डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो कौन सा विकल्प इनमें से फाइल को बंद, डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए किया जाता है? क्विट, क्लोज, एग्जिट या न्यू। तो फाइल पुल डाउन मेन्यू का विकल्प MS-Word डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए हम क्लोज ऑप्शन का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट, MS-Word में लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो गलत कथन को बताना है। आप यह नियंत्रित नहीं कर सकते कि पैराग्राफ के पहले और बाद में कितनी जगह छूटी है, तो इसको तो हम निर्धारित कर सकते हैं, नियंत्रित कर सकते हैं। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। गलत हो जाएगा मतलब यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, MS-Word में डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ स्पेसिंग के दौरान अतिरिक्त रिक्त स्थान सामान्यतः पैराग्राफ खाली स्थान या शीर्षक के बीच जोड़ा जा सकता है। तो यहाँ पे शीर्षक आएगा, फुटर आएगा, शब्दों शब्द आएगा या अक्षर आएगा। तो यहाँ पर आएगा जो कि अतिरिक्त रिक्त स्थान सामान्यतः पैराग्राफ, शीर्षक या उपशीर्षक के बीच जोड़ा जा सकता है। पैराग्राफ के बीच जोड़ा जा सकता है, शीर्षक के बीच जोड़ा जा सकता है या उपशीर्षक के बीच रिक्त स्थान को हम ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, MS-Word में ट्रैकिंग समूह के बैलून्स विकल्पों के ड्रॉप डाउन मेन्यू में कितने विकल्प होते हैं? कितने विकल्प होते हैं? एक, दो, तीन या चार। तो बैलून विकल्पों में ड्रॉप डाउन मेन्यू के तीन विकल्प होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आई होप फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लग रहे होंगे। मैंने जो विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए जो इंपॉर्टेंट MS-Word के क्वेश्चन उनको इकट्ठा करके आपके सामने लेकर के आया हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ये सारे क्वेश्चन आपको आने वाली जो भी परीक्षाएं हैं, चाहे cpctexam हो, चाहे आईटीआई के कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी एग्जाम हो उनमें ये MS-Word के क्वेश्चन आपसे बार-बार पूछे जाएंगे। नेक्स्ट, MS-Word के लेआउट टैब में निम्नलिखित में से किस समूह के इंडेंटेशन विकल्प के लिए सेटिंग मौजूद होती है? तो लेआउट टैब में कौन से समूह के लिए आपको इंडेंटेशन विकल्प के लिए सेटिंग मौजूद होती है? Option A themes, option B page setup, option C page background और ऑप्शन डी पैराग्राफ। तो पैराग्राफ समूह में इंडेंटेशन विकल्प के लिए एक सेटिंग मौजूद होती है। नेक्स्ट, MS-Word में एनवलप की मेल मर्जिंग के फीड डायलॉग बॉक्स में सही फेस पर सही फेस स्थिति की पहचान करें। मतलब आपको बताना है कि एनवलप की जो सही स्थिति होती है वह क्या है। फेस अप और फेस डाउन, ये दो एनवलप की स्थितियां होती हैं, सही फेस स्थितियां होती हैं। तो option number C right answer हो जाएगा, फेस अप और face down. Next, MS-Word में नेक्स्ट MS-Word में कंट्रोल प्लस बी का उपयोग किसी चयनित टेक्स्ट को खालिस्तान करने के लिए होती है। तो MS-Word में कंट्रोल बी जो शॉर्टकट की है इसका उपयोग किसके लिए होता है? Italic, option B underline, option C italic and underline और ऑप्शन डी बोल्ड। तो कंट्रोल प्लस बी का उपयोग टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए किया जाता है। अंडरलाइन का उपयोग किया जाता है किसी टेक्स्ट के नीचे लाइन खींचने के लिए और इटैलिक का उपयोग किया जाता है किसी भी लेटर को इस तरीके से तिरछा लिखने के लिए। नेक्स्ट, MS-Word में आप गो टू कमांड का उपयोग करके वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी भी स्थान पर जल्दी से जा सकते हैं। Find and replace dialog box के गो टू टैब को प्रदर्शित करने के लिए आप खालिस्तान कीज को दबा सकते हैं। तो गो थ्रू टैब को प्रदर्शित करने के लिए हम कंट्रोल प्लस जी को प्रेस कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, MS-Word टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग करके निम्न में ऑटो बटन का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है। तो प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को टेक्स्ट के आकार जितना बोल्ड होने के लिए प्रारूपित करें। ऑप्शन बी, कॉलम में सबसे लंबे सेल में टेक्स्ट के रूप में केवल उतना ही चौड़ा होने के लिए प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को निरूपित करें। ऑप्शन सी, टेक्स्ट को कट करने और नए स्थान पर पेस्ट करने के लिए। और ऑप्शन डी, बड़े डॉक्यूमेंट को अधिक पठनीय बनाने के लिए।
तो MS-Word टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग किया जाता है। कॉलम में सबसे लंबी लंबे सेल में टेक्स्ट के रूप में केवल उतना ही चौड़ा होने के लिए प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को प्ररूपित करता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जब हम अल्फा न्यूमेरिक शब्द में कोई परिवर्तन मामला लागू करते हैं तो MS-Word में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही होगा? तो MS-Word में कौन सा विकल्प सही होगा? यह अक्षर, यह केवल अक्षरों को अल्फा न्यूमेरिक में परिवर्तित करता है, यह केवल अक्षरों को परिवर्तित करता है और संख्याओं को हटा देता है, कोई कार्रवाई नहीं करता। यह हमेशा टेक्स्ट को छोटे-छोटे अक्षरों में बदलता है। तो MS-Word में कोई परिवर्तन लागू करते हैं तो उसमें क्या होता है, अल्फा न्यूमेरिक परिवर्तन को लागू करने के लिए यह केवल अक्षरों को अल्फा न्यूमेरिक में परिवर्तित कर देता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, MS-Word में यदि आप मानक मार्जिन शैलियों से मिरर मार्जिन चुनते हैं तो लेबल बाएं और दाएं मार्जिन में खालिस्तान में बदल जाते हैं। जो दाएं और बाएं मार्जिन है वह किस में बदल जाते हैं? वह बदल जाते हैं friends inside and outside margin में चेंज हो जाते हैं। जब भी आप मिरर मार्जिन को चुनते हैं तो बाएं और दाएं मार्जिन इनसाइड और आउटसाइड मार्जिन में चेंज हो जाते हैं। नेक्स्ट, यदि दीपिका रूलर को छुपाना चाहती है तो वह व्यू चुन, उसको व्यू चुनना होगा और MS-Word में खालिस्तान चेकबॉक्स का चयन करना होगा। Ruler, grid, line, MS sorry message bar और थंबनेल्स। तो व्यू को चुनना पड़ेगा और MS-Word में उसे रूलर विकल्प को चुनना पड़ेगा। तो उसका, उसमें जो आएगा हाइड रूरल का ऑप्शन, तो उसमें वह उसको छुपा सकती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित विकल्पों में से MS-Word में विशेष प्रकार के इंडेंटेशन की पहचान करें। तो MS-Word में दो इंडेंटेशन होते हैं, पहला होता है फर्स्ट लाइन इंडेंटेशन और दूसरा होता है हैंगिंग इंडेंटेशन। तो ऑप्शन नंबर ए में ए और बी विकल्प दिए हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में MS-Word में दस्तावेज खोज के दौरान कौन सा विकल्प अमान्य है? तो दस्तावेज को हम जब सर्च करते हैं तो इनमें से कौन सा विकल्प गलत है? मैसेज के मैच केस सही है, फाउंड होल वर्ड ओनली सही है और साउंड लाइक ये भी सही है। नो फॉर्मेटिंग ये विकल्प है, वह दस्तावेज को खोज करने के दौरान अमान्य विकल्प की श्रेणी में आता है।
नेक्स्ट, MS-Word में हटाए गए को क्रॉस आउट और टिप्पणियों को इनलाइन दिखाने के लिए बलून कमांड के तहत खालिस्तान सुविधा का चयन कीजिए। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, show all revision inline, show all revision inline के जरिए हम इसमें इस, इस सुविधा का चयन कर सकते हैं। नेक्स्ट, जब हम MS-Word में हेडर सेक्शन खोलते हैं तो स्क्रीन का क्या होता है? ऑप्शन ए, डॉक्यूमेंट एरिया धुंधला दिखाई देता है, हेडर मार्कर और डैश लाइन उभर कर दिखाई देती है। ऑप्शन बी, स्क्रीन अपरिवर्तित रहती है। ऑप्शन सी, हेडर एरिया चमकदार हो जाता है और ऑप्शन डी, फुटर सेक्शन गायब हो जाता है। तो जब भी हम MS-Word में हेडर सेक्शन खोलते हैं तो डॉक्यूमेंट एरिया धुंधला दिखाई देने लगता है और हेडर मार्कर और डैश लाइन उभर कर दिखाई देती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, MS-Word में ready to use mail merge template से शुरू करने के लिए जिसे जरूरतों को जिस जरूरतों के अनुसार अनुकूलित किया जा सकता है, खालिस्तान रेडियो बटन को सिलेक्ट स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट स्टेप के तहत सक्षम करना होगा या इनेबल करना होगा। तो वर्तमान डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करें, किसी टेम्पलेट से शुरू करें, मौजूदा टेम्पलेट से शुरू करें और वर्तमान डॉक्यूमेंट के उपयोग से शुरू करें। तो MS-Word में ready to use mail merge template से शुरू करने के लिए हमें इसको किसी टेम्पलेट से शुरू करें, इस रेडियो बटन को इनेबल करना होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा MS-Word में सेक्शन ब्रेक विकल्प नहीं है? सेक्शन ब्रेक विकल्प नहीं है। Option A previous page, option B next page, option C odd page और ऑप्शन डी इवन पेज। तो MS-Word में सेक्शन ब्रेक विकल्प नहीं है, वह प्रीवियस पेज, ये सेक्शन ब्रेक विकल्प नहीं है। फ्रेंड्स, आई होप सारे क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे होंगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसी तरीके से और भी वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे जो computer से रिलेटेड मोस्ट इंपोर्टेंट हम 500 क्वेश्चन को कर रहे हैं, तो वो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नेक्स्ट, MS-Word में ओरिएंटेशन फॉन्ट के स्टाइल, फॉन्ट के कलर और फॉन्ट के खाली स्थान को प्रभावित नहीं करता। तो ओरिएंटेशन जो ऑप्शन है फॉन्ट के स्टाइल, आकार और फॉन्ट के।
आकार को यह प्रभावित नहीं करता। अब भी हम इसको मान लो इस तरीके से हमारा पेज है और इसको हम लेआउट फॉर्म में इस ओरिएंटेशन में बदल देते हैं तो उसका फॉन्ट का स्टाइल चेंज नहीं होगा, फॉन्ट का कलर चेंज नहीं होगा और फॉन्ट का आकार भी बदलेगा नहीं। तो ये तीनों चीजें प्रभावित नहीं होंगी। नेक्स्ट, आप MS-Word में मौजूदा दस्तावेज फाइल को दूसरे फोल्डर में कैसे सहेजेंगे? तो आपके पास कोई एक फाइल पहले से सेव है, वो आपको उसको दूसरे फोल्डर में सेव करना है, तो किस ऑप्शन के जरिए आप उसको सेव कर सकते हैं? तो हम फाइल खोलेंगे, उसके बाद सेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, या फिर कंट्रोल प्लस एस करके सेलेक्ट फोल्डर को क्लिक करेंगे, या फिर फाइल पर क्लिक करके सेव एज पर क्लिक करेंगे, या फिर इनसाइड और उसके बाद सेव एज पर क्लिक करेंगे। तो आप सेव एज के जरिए फाइल को रीनेम कर सकते हैं या फिर उसके फोल्डर को चेंज कर सकते हैं। एक फोल्डर से आप दूसरे फोल्डर में उसको सेव कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फॉन्ट प्रभाव MS-Word में टेक्स्ट को अन्य वर्णों के नीचे एक पंक्ति में रखता है? तो आपने सबस्क्रिप्ट देखा होगा और सुपरस्क्रिप्ट देखा होगा। सबस्क्रिप्ट में हम क्या करते हैं कि जैसे कहीं पे ऐसे लिखा, आप देखते होगे एच टू ओ, आप इसके नीचे ये एच के नीचे पंक्ति में लिख देते हैं टू ओ, तो यहाँ पे ये जो टू लिखा है आप जनरली इस तरीके से लिखते हैं तो यह नॉर्मल है, और यहाँ पे इसको छोटा करके लिखना ये कहलाता है सबस्क्रिप्ट। और मैथ्स वगैरह में आप देखते हैं x to the power two, और ये जो टू है ये होता है सुपरस्क्रिप्ट। तो उन्होंने पूछा है कि पंक्ति के नीचे एक पंक्ति में रखा जाता है तो उसको क्या बोलते हैं आप, सबस्क्रिप्ट। नेक्स्ट, MS-Word में कुछ डायलॉग बॉक्स में कई टैब होते हैं। आप खालिस्तान कुंजियों को एक साथ दबाकर टैब के बीच में स्विच कर सकते हैं। आपके पास बहुत सारे स्विच टैब खुले हुए हैं, आपको एक टैब से दूसरे टैब पर जाना है तो कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? कंट्रोल जेड, तो कंट्रोल जेड का तो आप अंडू के लिए करते हैं। कंट्रोल टैब, अल्ट टैब या अल्ट एन, तो कंट्रोल प्लस टैब का उपयोग करके आप टैब्स के बीच में स्विच कर सकते हैं। नेक्स्ट, MS-Word के साथ कार्य करते समय फाइल मेन्यू में खाली स्थान विकल्प उपलब्ध नहीं होता है, तो printer, header and footer, save as या सेव। तो MS-Word में कार्य करते समय जब आप फाइल मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको प्रिंटर मिलेगा, सेव एज मिलेगा और सेव मिलेगा। ये तीन ऑप्शन वहां पर रहते हैं, हेडर और फुटर विकल्प वहां पे नहीं होता है। नेक्स्ट, एमएस एक्सेल वर्कबुक में एक वर्कशीट से दूसरी वर्कशीट पर जाने के लिए निम्न में से किसको क्लिक करना पड़ेगा? आपके एक्सेल में एक वर्कशीट खुली है, आपसे उसको दूसरी वर्कशीट पर आपको जाना है, तो आपको किस विकल्प को क्लिक करना होगा? Active cell, option B scroll bar, option C sheet tab, option D tab button. तो इस तरीके से आप सीट टैब विकल्प पर क्लिक करके एक सीट से दूसरी वर्कशीट पर जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन, एमएस एक्सेल में कौन सा फंक्शन हार्मोनिक माध्य देता है, हार्मोनिक मीन देता है? तो H A R M E N ये वाला फंक्शन है जो हार्मोनिक मान या फिर हार्मोनिक माध्य या फिर हार्मोनिक मीन आपको देगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एमएस एक्सेल वर्कशीट में वर्तमान सक्रिय सेल का पता प्रदर्शित करता है? Name box, formula bar, menu bar या टूल बार। तो एमएस एक्सेल में वर्कशीट में वर्तमान सक्रिय सेल का पता आपको नेम बॉक्स में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट, MS-Word में लेआउट टैब के पेज सेटअप ग्रुप के विकल्प ब्रेक्स में खालिस्तान सेक्शन होते हैं। तो ले, लेआउट टैब के पेज सेटअप ग्रुप के विकल्प में ब्रेक्स में आपको चार सेक्शन ब्रेक दिखाई देते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एमएस एक्सेल वर्कशीट में वर्तमान सक्रिय सेल का नाम प्रदर्शित करता है? तो ये तो अभी देख लिया, ये रिपीट हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट, MS-Word में डॉक्यूमेंट पर काम करते समय यह सुनिश्चित करने के लिए कि दिन के हर नाम को वाक्य में कैपिटलाइज नहीं किया जाएगा तो किस चेक चेक बॉक्स विकल्प को अनचेक करना पड़ेगा? तो आप MS-Word में जब भी संडे, मंडे, ट्यूसडे या दिन के नाम लिखते हैं तो बाय डिफॉल्ट उसका पहला अक्षर कैपिटल हो जाता है। तो आपको ये करना है कि वह ऑप्शन, वह कैपिटल ना हो तो किस विकल्प को अनचेक करना पड़ेगा। तो हमें कैपिटलाइज नेम्स ऑफ डे इस वाले विकल्प को अनचेक करना पड़ेगा। नेक्स्ट, अशुद्धि जांच या प्रूफिंग टैब में खालिस्तान विकल्प MS-Word में डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ की संख्या गिनने का विकल्प प्रदान करती है। Count paragraphs, word count, paragraph count या पेज काउंट। तो इसके लिए वर्ड काउंट का उपयोग किया जाएगा। वर्ड काउंट विकल्प के द्वारा MS-Word में डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ की संख्या गिनने का विकल्प प्रदान करता है।
नेक्स्ट, शो मार्कअप विकल्प MS-Word में रिव्यू टैब के निम्न में से किस समूह में उपलब्ध होता है? MS-Word के रिव्यू टैब में शो मार्कअप विकल्प किस समूह में होता है? तो इसके ट्रैकिंग समूह में होता है। सबसे पहले आप MS-Word खोलोगे, उसमें रिव्यू टैब खोलोगे, उसके ट्रैकिंग समूह को खोलोगे, उसके बाद आपको शो मार्कअप देखने को मिलता है। नेक्स्ट, MS-Word में डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट को जस्टिफाई करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? Control R, control J, control T या कंट्रोल एल। तो जस्टिफाई करने के लिए कंट्रोल प्लस जे का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट, MS-Word में दिए गए एनवलप विकल्पों में से मेल मर्ज प्रक्रिया के गलत या फिर फॉल्स एनवलप साइज का चयन करें। B four, B five, B six या बी सेवन। तो मेल मर्ज प्रक्रिया में जो गलत एनवलप साइज है वह बी सेवन है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समूह MS-Word के इंसर्ट टैब विकल्प में एम एस, इंसर्ट टैब में उपलब्ध नहीं है? पेज, टेबल्स, इलस्ट्रेशन या पैराग्राफ्स। तो MS-Word के इंसर्ट टैब में पहला पैराग्राफ जो विकल्प है वह उपलब्ध नहीं होता है। नेक्स्ट, एम एस पावर पॉइंट में फॉर्मेट पेंटर विकल्प में किस टैब में पाया जाता है? एम एस पावर पॉइंट में फॉर्मेट पेंटर विकल्प आपका होम टैब में पाया जाता है। नेक्स्ट, यदि हमें टेक्स्ट की प्रविष्टि के लिए टेबल के माध्यम से दोहराव के लिए टैब को दबाते हैं तो MS-Word डिफॉल्ट रूप से प्रत्येक पंक्ति में खाली स्थान को कैपिटल कर देता है। पहला अक्षर, पहला शब्द, प्रत्येक शब्द के पहले अक्षर या सभी शब्द, तो इसमें पहला अक्षर को कैपिटल कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि वर्ड फाइल को ब्राउजर पर कैसे पब्लिश करेंगे? आप वर्ड फाइल पर वर्ड फाइल को ब्राउजर पर कैसे पब्लिश करेंगे? तो ब्राउजर में डॉक फाइल खोलकर, टाइप वेब पेज के साथ फाइल को सेव करके फिर पब्लिश करके, या फिर इंटरनेट पर वर्ड फाइल अपलोड करके, ब्राउजर में वर्ड फाइल क्रिएट करके। तो आपको वर्ड फाइल को ब्राउजर पर पब्लिश करना है तो आप टाइप वेब पेज के साथ फाइल को सेव करके फिर पब्लिश करते, करेंगे। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सतीश एक MS-Word डॉक्यूमेंट पर काम कर रहा है, जब उसने ये वाला विकल्प दबाया तो ऑटो करेक्ट सही ढंग से कौन सा प्रतीक उसको इंसर्ट कर देता है। तो जब भी हम इस वाले विकल्प को प्रेस करेंगे तो जो ऑटो करेक्ट मोड है वह उसको एक स्माइली के रूप में बदल देगा, हैप्पी फेस में बदल देगा, ट्रेडमार्क में बदल देगा, या फिर एरो में बदल देगा, या फिर फ्रोवेनिंग फेस या क्रोधित चेहरा में बदल देगा। तो वह उसको क्रोधित चेहरा में बदल देता है। नेक्स्ट, यदि सतीश MS-Word डॉक्यूमेंट पर काम कर रहा है, जब वह टाइप करता है, मतलब अब ये वाला साइन टाइप करता है, तो ऑटो करेक्ट स्पष्ट रूप से उसे खालिस्तान प्रतीक में सम्मिलित करता है। Happy face, neutral face, arrow या फिर फॉर्मिंग फेस, फ्रॉविंग फेस। तो यदि हम इस वाले विकल्प को प्रेस करेंगे तो वह हमें शून्य भाव चेहरा दिखाई देता है। नेक्स्ट, MS-Word में स्पेसिंग विकल्प खाली स्थान पर लागू होता है। तो MS-Word में स्पेसिंग विकल्प पैराग्राफ, शब्द, अक्षर या वाक्य, तो यह पैराग्राफ पर लागू होता है। नेक्स्ट, यदि खालिस्तान कमांड अनुपलब्ध है तो MS-Word में डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन को बंद करना पड़ सकता है। तो यदि हमारे MS-Word में ट्रैक चेंज कमांड अनुपलब्ध है तो MS-Word को हमें बंद करना पड़ सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा MS-Word के मेल मर्ज विकल्प के भीतर एक एनवलप साइज नहीं होती? C4, C5, C6 या C7। तो इसमें जो साइज नहीं होती वह C7, option D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट, एड्रेस लिस्ट का चयन MS-Word में मेल मर्ज की चरण दर चरण प्रक्रिया के किस चरण में किया जाता है? ऑप्शन ए चरण थ्री, चरण फाइव, चरण टू और चरण सिक्स। तो चरण दर चरण प्रक्रिया में एड्रेस लिस्ट का चयन चरण थ्री में किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आई होप जो हमने आज पचास क्वेश्चन को डिस्कस किया है ये आपको अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, इसी तरीके से computer के और अधिक क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। हमने लगभग तीन सौ क्वेश्चन को डिस्कस किया जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके cpctexam, ITI COPA, itito, इन सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। आपसे जल्दी मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।